आज हम खीचडी बना रहे हैं देशी खीचडी मगर उसमें कितनी अच्छी पोस्टिक ता हो सकती है और कितना अच्छा स्वाद हो सकता है इसको ध्यान में रखते वे हम इसकी तैयारी कर रहे हैं खीचडी में जैसे मूँचिलका की डाल और चावल अभी भीभोके रख दी हैं और दूसरी और हम सब्जियां यानि पोस्टिक ता को बढ़ाने के लिए और क्योंकि बच्चे वैसे साधानत नहीं खाते हैं मगर खीचडी में कितनी भी सब्जियां मिला दे उखा लेते हैं यानि एक पोस्टिक ता जो है शरीर में पहुंच जाती है सब्जियों में हमने आलू लिया है प्याज लिया है गोबी ली है गाजर ली है बीन्स लिये है और लोकी ली है इसके अत्रिक्त भी जो सेजनल सबजियां होती है उसका हम उप्योग कर सकते हैं उसके साथ ही कुछ विशेश परकार के मसाले जो शरीर के लिए भी उप्योगिये और स्वाद को भी बढ़ाते हैं उसके लिए हमने लौंग, काली मिर्च, इलाईची और अद्रक, लहसून, जावित्री और दालचीने इन सब को हमने मिला के और इसमें उटना प्रादम किया है कि इसी के साथ में ये हरी मिर्च है, इसको भी हम उट लेते हैं ताकि ये अच्छी तरह से उसके अंदर मेस हो जाएगी ये सारी सबजियां और जो हमने मूंदुलीदार और चावल जिसको विगो के रखा था, वो सभी उनने कुकर में डाल दिये और इधर जो हमने ये से मसाले हमने कूटे उनको भी इसके अंदर हम डाल रहे हैं जो एक परकार थोड़ा सा पेश्ट सा बना है ये हमने पूरी तरह से मिला लिया है सब कुछ मिला दिया है और इसमें बरकूर पानी डालना है पानी डालने के बार में नमक भी डालना है हमने डाल दिया है अलकी सी हल्दी भी थोड़ा सा रंग अच्छा जाएगा और पूस्टिक का भी बढ़ेगी पानी हम यतना डाल रहे हैं जितने से सारी सब्जियां एकदम से भीग जाए और सब्जियां पानी के अंदर हो जाए यह जो कुकर है यह और जिसमें इसमें जितनी सामगरी ली है वो हमने चार जनों की खिचडी यानि चार जनों का पूरा भोजन खिचडी के अतरिक्त कुछ नहीं काना आज है यह सब कुछ मिल गया है सब मुछ तयारी है अब खाली कुछ कर पर चड़ाना है दो आनि सुआ आपर पिर अब हमने दनियां पता कविटम से डाल दिया है पानी थोड़ा सा कम लग रहा है और ढाल देते आ यानि पूरी तुदर ऐसे पतली खिचडी बनेगी जिसको हम दही पापड अचार और घी जैसा कि कहते हैं खिचडी के चार यार दही पापड घी अचार उनके साथ खाने में पूरी तयारी है घी की जगे हम बटर यूज़ करेंगे वो और अच्छा लगेगा स्वाद और थोड़ा सा डाल दिया बस अब बिल्कुल तैयार है को कर बंद करके और केवल गेज पर चड़ाने की तैयारी है दे दिया है कि कि सब कुछ इस कुकर के अंदर डालने के बाद में अब हम गेज जला रहे हैं और ये पकना शुरू हो गया है लगबख तीन मिनट तक इसको तेज आंच पर पकाएंगे और उसके बाद में लगबख बीस मिनट तक इसको मंदे आंच में पकाने के लिए छोड़ देंगे और फिर कूकर बंद भी करेंगे तो भी लबबग 20 मिनट तक इसको खोलेंगे नहीं ताकि ये अंदर ये अंदर एकदम से घुल जाए बहुत ही अच्छी तरह से पक जाए और उसके बाद में इसको हम खोलने के बाद में दही, अचार, पापड इसके साथ खाएंगे और उससे भी पहले हम इसमें अपनी स्वाद के अनुसार बटर और निम्बू भी स्वाद के अनुसार इसमें डाल देंगे ये है आज की हमारी खिचडी का नया फॉर्मूला देख ले इतने ही होता है क्यों नहीं जाब पचार पोट्वड़दे का लोकर